हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है पढ़ने का वो है मेंटल हेल्थ। मेंटल हेल्थ का मीनिंग क्या है, इम्पोर्टेंस क्या है, कॉजेज़ ऑफ मेंटल इलनेस क्या है और improvement of mental health of children. ठीक है, तो ये टॉपिक हमारा है, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। मेंटल हेल्थ जो है सबसे पहले समझना ज़रूरी है कि मेंटल हेल्थ होती क्या है। ठीक है, फिर हम बात करेंगे कि उसकी इम्पोर्टेंस क्या है, फिर उसके कारण क्या है और फिर हम बात करेंगे कि उसका निवारण कैसे किया जा सकता है। यानी कि मेंटल हेल्थ अगर है बच्चों की ख़राब, ठीक है, क्योंकि क्लास में बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जिनको, जिन्हें हम पकड़ ही नहीं पाते हैं। ठीक है, पकड़ने मतलब यह है कि इनकी मेंटल हेल्थ हम समझ ही नहीं पाते हैं। हमें लगता है बच्चा शरारत करता है, कर रहा है, ठीक है, और उसका पढ़ने का मूड नहीं है, वो पढ़ना ही नहीं चाहता, पढ़ाई से भाग रहा है। लेकिन कई बार मेंटल हेल्थ जो होती है ना आप बच्चे की इतनी ख़राब होती है कि हम उसको उसके पीछे का कारण नहीं समझ पाते हैं और फिर बच्चा भी नहीं समझा पाता है। इसीलिए अब जब आप टीचर बनने जा रहे हैं या टीचर बनना चाहते हैं तो आपको बच्चों की मेंटल हेल्थ के रीजंस आपको सबसे पहले पता होने चाहिए, तभी आप बच्चे की जो जिस तरह से बिहेवियर कर रहा है उसको आप पकड़ पाएंगे, है ना। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं मानसिक स्वास्थ्य यानी कि मेंटल हेल्थ का मीनिंग थोड़ा सा। मानसिक स्वास्थ्य में हमारा भावात्मक, मनोवैज्ञानिक और सामाजिक कल्याण शामिल शामिल है। यानी कि अगर हम मेंटल हेल्थ की बात करते हैं तो उसमें हमारी भावनात्मक यानी कि हमारे जो इमोशंस हैं, हमारा मनोवैज्ञानिक यानी कि साइकोलो हमारी जो साइकोलॉजी है और सामाजिक कल्याण यानी कि सोशल वेलफेयर, ये सारी चीज़ें हमारे मानसिक स्वास्थ्य में शामिल होती हैं। यह हमारे सोचने, महसूस करने, काम करने के तरीकों को प्रभावित करता है। जो मेंटल स्वास्थ्य होता है, जो मेंटल हेल्थ होती है ना, ये हमारे सोचने को, महसूस करने को, काम करने के तरीके को हमारी मेंटल हेल्थ क्या करती है, प्रभावित करती है। यह निर्धारित करने में भी मदद करता है कि हम तनाव को कैसे संभालते हैं, दूसरों से कैसे जुड़ते हैं और स्वस्थ बिल्कुल विकल्प चुनते हैं। मानसिक स्वास्थ्य जीवन के हर चरण में चरण में महत्वपूर्ण है, बचपन और किशोरावस्था से लेकर वयस्कता तक। ठीक है, तो यानी सीधे सी बात करके रखी है कि जो मेंटल हेल्थ होती है वो ये डिसाइड करने में हमारी हेल्प करती है कि हम किस तरह से अपने स्ट्रेस को दूर करेंगे, दूसरों से कैसे हम बातचीत करेंगे और एक हेल्दी लाइफस्टाइल को कैसे हम चूज़ करेंगे। ठीक है, और मेंटल हेल्थ जो होती है वो हमारे जीवन के हर एक स्टेप से, हर एक चरण से, हम चाहे इन्फेंसी में हो, चाहे आप बचपन में, बुढ़ापा, किसी भी स्टेज में जाए, मेंटल हेल्थ जो है आपको प्रभावित करती ही करती है। चाहे बचपन में हो, चाहे आप किशोरावस्था में हो, चाहे बूढ़े हो जाएँ, हर कहीं जो है आपको मेंटल हेल्थ से गुजरना पड़ता ही पड़ता है। बट ये है कि हमारी मेंटल हेल्थ जो है इतनी स्ट्रांग होनी चाहिए कि अगर कोई दिक्कत या प्रॉब्लम, कुछ भी परेशानी आ जाती है तो हम उसे सॉल्व कर सकें, ना कि सीधा सुसाइड पे चले जाएं। ठीक है, तो वो चीज़ भी हमें मेंटल हेल्थ इसीलिए समझाई जाती है क्योंकि अभी हाल ही में केस आया कि एक बच्चा चौदह साल का था या फिर बारह साल का था लड़का, उसने सुसाइड किया। आप सोच सकते हैं कि चौदह बारह साल का बच्चा सुसाइड कर रहा है है ना। अभी टेंथ का रिजल्ट अभी जारी हुआ है, पता नहीं फिर से कोई ना कोई खबर आ जाए कि हाँ बच्चा फेल हो गया, फेल हो गया, फिर इसकी वजह से बच्चे जो है सुसाइड कर लेते हैं। तो बच्चों की मेंटल हेल्थ को समझना ज़रूरी है, उनको मेंटल हेल्थ के फ़ायदे भी बताना ज़रूरी है कि आप जब मानसिक रूप से स्वस्थ रहेंगे तो आपके दिमाग में जो नेगेटिव थॉट्स आते हैं अपनी लाइफ को लेकर, सुसाइड को लेकर, तो बच्चा उनसे बाहर निकल पाता है, ठीक है। इसलिए टीचर को ज़रूरी है समझना कि मेंटल हेल्थ क्या है, तभी बच्चों को वो समझा पाएगा अच्छे से, ठीक है। तो अब हम बात करेंगे कॉजेज़ ऑफ मेंटल हेल्थ के बारे में। देखिए मैंने यहाँ पर क्या किया है, यहाँ पे पॉइंट्स को लिखा हुआ है। मैं एक्सप्लेन जो है वर्बली करने वाली हूँ, मैंने कोई एक्सप्लेन करके यहाँ पे पीपीटी में शामिल नहीं किया है, क्योंकि हम अब बड़े हो चुके हैं और हमें सिर्फ पॉइंट्स की ज़रूरत होती है, तो हम मैं आपको पॉइंट्स प्रोवाइड कर रही हूँ, प्लस मैं आपको एक्सप्लेन जो है वो साथ साथ में करती जाऊँगी, ठीक है। इंग्लिश में लिखे हुए हैं क्योंकि इसलिए लेवल पे आप चाहे हिंदी मीडियम के हो चाहे अंग्रेजी मीडियम को हो, आप जो है वो इंग्लिश में आराम से समझ सकते हैं, ठीक है। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो बिल्कुल हिंदी मीडियम में ही रहना चाहते हैं कि नहीं हमें तो हिंदी मीडियम में ही हेडिंग चाहिए, हिंदी मीडियम में सब, हिंदी मीडियम में सब कुछ चाहिए। ऐसा नहीं रिजिड होना चाहिए आपको बच्चे, क्योंकि आप बड़े हो चुके हैं आप, ठीक है। तो आपको जो है वो कई बार होता है कि हिंदी भी समझ में नहीं आती, जब एग्जाम में बैठोगे ना आप पेपर देने के लिए तो हिंदी नहीं सबसे पहले समझ में आती, इंग्लिश तभी समझ में आ जाएगी, इसलिए आप थोड़ा सा इसके साथ भी इंग्लिश को साथ में लेके चलें। कॉजेज ऑफ मेंटल हेल्थ, सबसे पहले लिखा है चाइल्ड अब्यूज़। चाइल्ड अब्यूज़ देखो, अगर कोई बच्चा जो मेंटल हेल्थ से, मेंटल अनहेल्थ से गुजर रहा है तो उसका रीज़न हो सकता है चाइल्ड अब्यूज़। बच्चा छोटा था, उसके ज़िंदगी में बहुत गड़बड़ें चल रही थी, उसके ही आसपास के जो लोग थे उसके साथ अब्यूज़ किया करते थे, या उसे बहुत ज़्यादा मारते पीटते थे, या फिर उसको फिज़िकली भी उसका मिसयूज़ करते थे, ठीक है। तो इस तरह की जो चीज़ें बच्चों के साथ बचपन में हो जाती हैं तो उनके लाइफ लॉन्ग ही वो उनको जो है वो लगी रहती हैं, है ना। जैसे लव you ज़िंदगी, आलिया भट्ट की मूवी आपने कभी देखी होगी, तो उसमें भी वो पूरी लाइफ ऐसे जब तक पेरेंट्स से साफ तौर पे सब कुछ नहीं खुल के बोल देती तब तक वो एक, एक लाइफ को बांध के रखती है, क्योंकि बचपन में उसके ही रिलेटिव जो थे उन्होंने उसके साथ अब्यूज़ किया था। तो यह बच्चे का पूरे जवानी तक उसकी मेंटल हेल्थ ख़राब रही। आप सोच सकते हैं कि कितना बुरा प्रभाव एक माइंड पे पड़ जाता है जब बच्चा छोटा होता है ना। तो मेंटल हेल्थ का सबसे पहले रीज़न चाइल्ड अब्यूज़ हो सकता है, किसी बच्चे के साथ बचपन में कुछ ऐसी घटना की गई हो, कुछ ऐसा बुरा बर्ताव किया गया हो जो उसकी मेंटल हेल्थ को हमेशा के लिए ख़राब कर देता है। फिर है सोशल लोनलीनेस, जो सामाजिक रूप से आप अकेले होते हैं ना, वो आपकी मेंटल हेल्थ को बहुत प्रभावित करता है। ऐसा कहा जाता है कि अगर एक सर्वे किया जाए तो जो हमारी इंडिया की आधी से ज़्यादा पॉपुलेशन जो है वो तन्हाई से गुजर रही है, यानी कि अकेलेपन से गुजर रही है। क्योंकि हम लोग जो हैं इतने समाज में इतने लोगों के बीच रहकर भी बहुत अकेले हो चुके हैं, है ना। हमारा दोस्त फ़ोन ही हो सकता है और हमने कोई दोस्त भी नहीं ज़िंदा जो हमारे जैसा इंसान है वो रखा हुआ है। फैमिली में सबके पास फ़ोन है, अलग अलग गैजेट है, टीवी है, पता नहीं कहाँ कहाँ बिजी रहते हैं, हम लोग एक दूसरे से बात ही नहीं करते हैं। तो जो सोशल लोनलीनेस होता है ना, उसकी वजह से आपका मेंटल हेल्थ बहुत ख़राब हो जाता है, क्योंकि आप समाज में, समाज के लोगों के बीच में तो होते हैं लेकिन फिर भी अकेले हैं, ठीक है। आपने गाना भी सुना होगा कि आईने के सौ टुकड़े करके हमने देखे हैं, सौ में भी एक में भी तन्हा थे, सौ में भी अकेले हैं। तो वो गाना इसीलिए बताया हुआ है क्योंकि आप इतनी भीड़ में होते हैं फिर भी आप अकेले होते हैं। तो जब आप अकेले होते हैं तो आप कुछ ना कुछ गड़बड़ सोचते ही रहते हैं, क्योंकि आपको समझाने वाला, आपकी फीलिंग शेयर करने के लिए तो आपके पास कोई होता नहीं है, तो आप कुछ ना कुछ मन में ही सोचते रहते हैं और फिर आप जो है गलत कदम उठाने की ओर चले जाते हैं। तो ये जो आप अकेलापन महसूस करते हैं वो आपको सुसाइड करने के लिए मजबूर कर सकता है। सोशल डिसएडवांटेज, सोशल डिसएडवांटेज का मतलब होता है कि समाज में कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको बहुत, जिनके साथ बुरा बर्ताव किया जाता है, उनके अधिकार, उनके कर्तव्यों को उनसे छीन लिया जाता है, ठीक है, उनके साथ दुर्व्यवहार किया जाता है। पहले के ज़माने में देखोगे आप तो जाति को लेकर कितना बुरा बर्ताव किया जाता था, है ना, कि छोटी जाति के हो आप, तुम्हारे यहाँ का पानी भी नहीं पियेंगे, तुम्हारी छत्र छाया भी हम पे नहीं पड़नी चाहिए। कुछ ऐसे भी लोग हैं जो कि लेडीज़ के साथ बुरा बर्ताव करते हैं, ठीक है। अ, कोई लेडी किसी बड़े कॉलेज में ले ले एडमिशन, ठीक है, और वहाँ पर दो तीन ही लेडीज़ हों, बाकी सारे बॉयज़ ही हों, तो कहीं ना कहीं उनको जो ह्यूमिलेशन जो होता है वो फेस करना पड़ता है, बार बार कुछ ना कुछ कहीं से छेड़ता रहता है या कुछ भी, ठीक है। तो इस तरह के जो लोग होते हैं वो सोशली डिसएडवांटेज व्यक्ति होते हैं। तो ऐसे लोगों को लगता है कि हम तो इस दुनिया में क्यों आए हैं भाई, क्योंकि हमारे साथ तो हमेशा ही कुछ ना कुछ होते रहता है, हमें कुछ काम किसी चीज़ में पार्टिसिपेटिंग करने दिया जाता, तो ये भी आपका मेंटल हेल्थ बहुत ख़राब कर सकती है। गरीबी, ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है हमारी पॉवर्टी यानी कि गरीबी। गरीबी जो होती है ना सबसे बड़ा कारण है। आप किसी भी गरीब से जाके पूछ लो, वो सिर्फ अपने बच्चों के लिए ज़िंदा रह रहे होते हैं या फिर खुद को थोड़ा बहुत पालने के लिए, क्योंकि गरीबी से जो स्ट्रेस से जो गुजरते हैं ना वो अलग ही लेवल का स्ट्रेस होता है। तो जो गरीब है उसका मेंटल जो हेल्थ है वो बहुत ख़राब होएगी, क्योंकि उसे रोज़ ये टेंशन होगी कि मैं अगले दिन क्या करूँगा, मेरे बच्चे क्या खाएंगे, मैं कैसे जीऊँगा, बारिश धूप इन सभी का इंतजाम भी उसे करना पड़ता है। तो गरीबी जो है आपकी मेंटल हेल्थ ख़राब कर सकती है। फिज़िकल हेल्थ, कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं जो बहुत लॉन्ग टाइम तक चलती हैं, ठीक है। जैसे आपका कोई पैर टूट गया तो आपको दो तीन महीने तो आप बेड पे ही पड़े रहोगे, ठीक है, और कुछ पैरालाइज हो जाते हैं, और ऐसे इंसान के लिए तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है जो पहले बिल्कुल ठीक होता है, ठीक है, आराम से दौड़ भाग सब कुछ चलता है, अचानक से बंदा पैरालाइज हो जाए और उसे पता है कि मैंने हमेशा इस बेड पे ही रहना है, तो उसकी मेंटल हेल्थ कितनी ज़्यादा ख़राब हो सकती है आप सोच सकते हैं। कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो बीमार ही रहते हैं, स्कूल में कम दिखेंगे, घर पे बेड पे ज़्यादा दिखेंगे आपको। आपके आसपास के भी कुछ ऐसे बच्चे होंगे, कुछ ना कुछ आपने देखा होगा आसपास की, आप बोल सकते हो कि हाँ ये एग्जाम्पल है कि ये मेरे साथ पढ़ती थी या मेरे साथ पढ़ता था, वो बहुत ही कम स्कूल आता था क्योंकि वो हमेशा बीमार रहता था। तो ऐसे बच्चे से आप जाके पूछेंगे तो उसे पता चलेगा आप, आपको कि उसकी मेंटल हेल्थ कितनी ख़राब है, क्योंकि वो ना तो ज़्यादा लोगों से मिल पाता है, ना बातचीत कर पाता है, ना और चीज़ें सीखने को उसे मिल पाती हैं।
जॉब स्ट्रेस, आप किशोर अवस्था में पहुँच जाएँ, एडोलेसेंस में पहुँच जाएँ, आपको जॉब का स्ट्रेस इतना ज़्यादा बढ़ने लग जाता है। आप हर एक कॉम्पिटेटिव एग्जाम जो है वो देने की कोशिश करते हैं, किसी ना किसी में तो हो जाए, फेल हो जाते हैं, फिर स्ट्रेस यार मेरा इसमें नहीं हुआ, इस बार नहीं हुआ, मैंने दो अटैम्प्ट दे दिया, तीसरा अटैम्प्ट दे दिया। तो ये जो जॉब को लेकर स्ट्रेस होती है ना, चाहे आपको कैसी भी जॉब मिल जाए, आप जॉब लेना चाहते हैं, स्टेज पे भी आप पहुँच जाते हैं, फिर भी नहीं मिलती है तो आपको कितना मेंटल स्ट्रेस से गुजरना पड़ता है। फिर सेवन पॉइंट है स्ट्रेसफुल इवेंट। कोई ऐसा ही स्ट्रेसफुल इवेंट हो जाता है जो आपको पूरी तरह से अंदर से झकझोर के रख देता है। फॉर एग्जांपल मैं बात करूँ कि आप किसी से लव करते हैं, अगर उसकी मौत हो जाए तो आपकी मौत नहीं हुई है, सामने वाले की मौत हुई है, लेकिन वो जो मेंटल स्ट्रेस आपने झेला है वो आप ही इस चीज़ को अच्छे से समझ सकते हैं, ठीक है। तो स्ट्रेसफुल इवेंट में किसी आपके अपने की डेथ हो जाए या किसी का अपने का कोई एक्सीडेंट हो जाए या कोई गायब ही हो जाए, किडनैप हो जाए या कुछ भी बीमारी उसे ऐसी लग जाए जो बच ना पाए वो, ठीक है, कि बोलते हैं ना कि एक साल का ही और मेहमान है। तो इस तरह से जो व्यक्ति को बीमारी लगती है और उसके आसपास के जो लव एवल पर्सन है जो उससे प्यार करते हैं, उनके मेंटल स्ट्रेस कितनी ज़्यादा ख़राब हो जाती है, ठीक है, मतलब इतना ज़्यादा मेंटल जो स्ट्रेस है उन्हें झेलना पड़ता है। अनहेल्थी हैबिट, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि इतना टाइम पे सोते हैं, ना उठते हैं, ना खाते हैं, ना पीते हैं। और कुछ ऐसे कम कमेरे बच्चे होते हैं, कमेरे लोग होते हैं, कमेरे मतलब जो बहुत ज़्यादा काम करते हैं, ठीक है, तो वो ऐसे लोग काम में ही इतने बिजी हो जाते हैं कि वो खाना, उनको खाना पीना कुछ याद नहीं रहता, ना वो खाते हैं टाइम पे, ना सोते हैं, ना कुछ भी नहीं करते, ठीक है। इस तरह की मतलब जो हेल्दी हैबिट हमारे पास होनी चाहिए कि टाइम पे सो, आठ घंटे की नींद लेनी चाहिए, तो वो उस चीज़ को नहीं ले पाते हैं। तो जब आपकी नींद ही पूरी नहीं होगी, आप लगातार बॉडी को स्ट्रेस जो है वो देते रहेंगे, आराम नहीं देंगे, तो आपके मेंटल हेल्थ ख़राब कर सकती है। ड्रग्स एंड अल्कोहल, आप शराब पीने के आदी हो जाते हैं, दारू, सिगरेट, आप कुछ भी इस तरह के नशे वाली चीज़ें पीना शुरू कर देते हैं, उनका नशा करना शुरू कर देते हैं, तो आपकी मेंटल हेल्थ ख़राब होने लग जाती है। क्योंकि आप जब शराब पीते हैं तो आसपास का कोई भी आपके साथ नहीं रहना चाहता, वो कहता है ये तो शराबी है। आपके कितने लोग जो आपके प्यारे हैं वो आपसे दूर हो जाते हैं। जब आपकी दारू उतर जाती है ना, नशा उतर जाता है, तब आपको लगता है कि यार ये लोग तो मुझसे बात ही नहीं कर रहे, फिर आप वही अकेला महसूस करना शुरू कर देते हैं। तो आप शराब पी रहे हैं, शराब पीने से भी तो आपके सिर में दर्द होता है। सुबह जो आप उठोगे शराब पी के, तो आपने, मैंने तो पी नहीं कभी, <laughs> फिल्मों में देखो या आसपास के देखो तो वो उनके सिर में दर्द हो रहा होता है। तो वो चीज़ जो है लगातार आप इसी चीज़ का सेवन करेंगे तो आपकी हेल्थ ख़राब हो जाती है और मेंटल स्ट्रेस आपको होना शुरू हो जाता है। फिर है डिवोर्स, ठीक है, पति पत्नी में बहुत प्यार है, अचानक से उन्हें डिवोर्स लेना पड़ा, तो अगर एक बंदा लेना चाहता है, दूसरा नहीं लेना चाहता डिवोर्स, तो जो डिवोर्स नहीं लेना चाहता उसकी मेंटल स्ट्रेस आप देख ही सकते हैं कितना होगा कि उसका प्यार उसके साथ नहीं है, उसका बच्चा भी शायद उसके पास चला जाए। तो कितना सारी चीज़ें हैं जो आपकी मेंटल हेल्थ को ख़राब कर सकती हैं, है ना। तो देखो ये वाली चीज़ें समझाने का मेरा यही रीज़न है कि अगर आप जैसे मैंने तो थोड़े बड़े बड़े एग्जाम्पल ले लिए, ठीक है, जो आपको समझाने के लिए। अगर आप बच्चे के हिसाब से सोचें तब भी ये सारी चीज़ें हैं। एक बच्चा चुप बैठा हुआ है क्लास में, कुछ नहीं बोल रहा है, it means उसे कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है। क्या उसको क्या पता चाइल्डहुड अब्यूज़ से उसे गुजरना पड़ा हो, क्या वो अकेला रहता हो, या फिर कोई उसके साथ भेदभाव करता हो, उसके घर में गरीबी हो, पैसा ना हो उसके पास, स्कूल में टिफ़िन खानी खाली लेके आता हो, ठीक है, और उसकी फिजिकल हेल्थ ख़राब हो, उसको जॉब को, चलो ठीक है बच्चे को जॉब की स्ट्रेस नहीं रहेगा, स्ट्रेसफुल इवेंट उसके साथ कुछ हुआ हो, क्या पता उसके फादर उसकी मदर किसी की डेथ हो गई हो, तो बच्चे के हिसाब से भी आप इस पॉइंट को, इन पॉइंटों को मोड़ सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे improvement of mental health of children, यानी कि अगर कोई बच्चा है या आपके आसपास भी कोई स्ट्रेसफुल है बंदा जो कि बहुत स्ट्रेस से गुजर रहा है, तो आप कुछ, आप उनके लिए क्या कर सकते हैं। ऐसे व्यक्ति, ऐसे बच्चे के लिए आप उस मेंटल हेल्थ जो है उससे कैसे आप उसको निकाल सकते हैं, ठीक है, यानी कि मेंटल हेल्थ उसकी ठीक कर सकते हैं। पहला है साइकेट्रिस्ट, ठीक है, जो ऐसे व्यक्ति होते हैं जो इनको बहुत टेंशन होती है तो ऐसे लोगों के पास उन्हें लेके जाना चाहिए, क्योंकि वो बहुत अच्छे से उनसे बात करते हैं, हिप्नोटाइज वगैरह करके भी उनकी जो बातें हैं वो पुरानी जो भी है उनको निकलवाते हैं ताकि उनको वो ठीक फील करवा सकें, ठीक है। तो आप ये चीज़ ज़रूर कर सकते हैं। आपकी मेंटल हेल्थ भी ख़राब है तो आप डॉक्टर के पास या जो भी साइकेट्रिस्ट है उसके पास ज़रूर जाएँ, ठीक है, ताकि आप अपनी मेंटल हेल्थ को थोड़ा सा ठीक कर सकें। फिर है हेल्दी रिलेशनशिप, ठीक है, मेंटल हेल्थ को ठीक करने के लिए आपकी हेल्दी रिलेशनशिप होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। आप अपने जितने भी आसपास के लोग हैं उनसे रिश्ते बनाने की, अच्छे रिश्ते, प्यारे रिश्ते बनाने की कोशिश करें। आपके आसपास भी कोई दिख रहा है जो अकेला बैठा है, जो चुप ही बैठा रहता है, तो उसके पास जाइए, उससे बातचीत करिए, उसको अपना दोस्त बनाइए। भले ही वो आपको अपनी दिक्कत ना बताए, लेकिन फिर भी आप एक फ्रेंडली तौर पे उससे फिर वैसे ही बात करना शुरू कर दें कि वो अब आगे चल के कुछ टाइम बाद खुद ही ऐसा उसे लगे कि हाँ मैं इसे अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सकता हूँ। कम से कम जिस जिस भी वक्त के लिए आप उसके पास जाओगे कि आपका उसे आप, आपका आपसे बात करना अच्छा लग जाए, ठीक है, तो आप एक हेल्दी रिलेशनशिप जो है बना सकते हैं। फिर है गुड हैबिट, गुड हैबिट तो आपको ही डालनी पड़ेंगी, ठीक है, समय से सोना चाहिए, अच्छा खाना चाहिए, ठीक है, और सभी से अच्छे से बातचीत करनी चाहिए ताकि आप रात को सो तो आपको एक ऐसा लगे कि हाँ दिन में मुझे मेरा दिन अच्छा गया है, मैंने कुछ अच्छा काम किया है, आज कोई मैंने किसी को बुला भरा जो बुरा भला जो है कुछ नहीं कहा है, ठीक है, तो ये चीज़ आप कर सकते हैं। टीच स्ट्रेस मैनेजमेंट, अब देखो बच्चे जैसे किशोरावस्था में टेंशन बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि एक तो लड़ लड़कियों को अपने फिगर की टेंशन होती है, फेस पे पिंपल आने लग जाते हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस से गुजरना पड़ता है। लड़कों को भी यही होता है मेरी बॉडी नहीं बनी है, मेरी जॉब नहीं लगी है, माँ बाप मुझे बोल रहे हैं कि तू अभी तक हमारे टुकड़ों पर ही पल रहा है। तो ऐसे बहुत सारी टेंशन होती है, ऐसा नहीं कि होती नहीं, बहुत सारे बच्चों को किशोरावस्था में बहुत ज़्यादा टेंशन होती है। तो आप जो एक टीचर हैं उसके हिसाब से आप बच्चों को स्ट्रेस मैनेजमेंट के तरीके बताएँ, ठीक है।
उनको स्ट्रेस के बारे में बताएँ कि बेटा अगर ऐसी कोई सिचुएशन आ जाती है तो आप मुझसे आके बातचीत कर सकते हैं, आप अपने माँ बाप से बात कर, बातचीत कर सकते हैं, अपने किसी दोस्त से बातचीत कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें आप बच्चों को पहले बताएँगे तो बच्चा सुसाइड करने के बारे में नहीं सोचेगा, वो सोचेगा मैं किसको बताऊँ, अगर कोई नहीं मिला तो टीचर के पास ही आके बता देगा, उसे पता है कि हाँ मेरी टीचर है, मुझे मेरी बात को समझेंगे, और समझते भी है भाई, ऐसे नहीं टीचर, हम भी तो ह्यूमन ही होते हैं ना। तो आप ये चीज़ भी कर सकते हैं। फिर है डेवलप सेल्फ स्टील, ठीक है, आप खुद को भी, आप खुद ही अपने स्ट्रेस को मैनेज करने के बारे में कुछ ना कुछ हैबिट डालें, ठीक है। जैसे आपने मुन्ना भाई M B B S movie देखी होगी, उसमें जो हीरोइन का फादर है वो हंसता है, जब उससे स्ट्रेस होता है वो हंसने लग जाता है ना, तो उसने खुद का बनाया हुआ है कि अगर मुझे जब गुस्सा आएगा तो मैं हंसने लगूंगा, क्योंकि आपको पता है कि हम जब हंसते हैं तो एक पॉजिटिव जो रस होता है हमारे दिमाग में रिलीज़ होता है, जिसकी वजह से हमें बहुत शांति मिलती है, और इसीलिए जब उसे स्ट्रेस होता है तो वो हंसने लग जाता है। उसी तरह से कुछ ऐसे लोग होते हैं जिन्हें बहुत ज़्यादा गुस्सा, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होता है तो वो डांस करने लग जाते हैं, या कुछ ऐसे होते हैं जो बहुत ज़्यादा खाना खाने लग जाते हैं, और कुछ होते हैं जो बिल्कुल ही खाना छोड़ देते हैं। तो it means क्या है कि आपने खुद को सेल्फ स्टील का कोई तरीका सोचना है। ज़रूरी नहीं है कि कई बार ऐसा होता है कि आपके पास कोई भी नहीं होता जिससे आप फीलिंग शेयर करें, तो आप खुद को ही शांत करवाने के लिए कोई तरीका आपको ढूंढना चाहिए। एक्सरसाइज एंड योगा, आप एक्सरसाइज करें, योगा तो मेडिटेशन भाई सबसे अच्छी चीज़ है, जितना हो सके शांति से मेडिटेशन कर लो, आपको थोड़ा सा अच्छा रिलैक्स तो फील होगा ही होगा, ठीक है। नींद आ जाएगी तो भी अच्छा है, कम से कम कुछ घंटों के लिए सो भी जाओगे तो भी टेंशन से थोड़ा सा थोड़ा सा छुटकारा मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन कोशिश करें कि अपने होशो-हवास में मेडिटेशन को करें तो स्ट्रेस ठीक हो जाएगा। लिसनिंग टू your child, ये पेरेंट्स के लिए है। बहुत सारे ऐसे पेरेंट्स हैं जो बच्चों को सुनना ही नहीं चाहते हैं, उन्हें लगता है बस ये शरारत करता है। भाई हर छोटा बच्चा शरारती थोड़ी करता है भाई, इतना कम से कम सात आठ साल का बच्चा शरारत करता है ठीक है, लेकिन कुछ ना कुछ तो उसके माइंड में भी चल चुका होता है ना, है ना। वो भी आपको कुछ शेयर करना चाहता है, आपकी बातें समझता है, भाषा का इस्तेमाल करना चाहता है, तो आप उस बच्चे की सुने भाई। बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे हैं जो बच्चों की बिल्कुल भी नहीं सुनते और इसी वजह से बच्चे अपने माँ बाप से दूर हो जाते हैं। फिर वो ऐसे लोगों के बीच चले जाते हैं जो उन्हें बिगाड़ देते हैं। फिर बाद में माँ बाप बच्चों को कोसते हैं कि हमने तुम्हें क्या क्यों पैदा कर दिया। भाई तुमने पैदा कर दिया तो बच्चों को फिर उसी हिसाब से पालो भी ना, उनको सुनो भी तो सही एक बार, ठीक है। तो ये पेरेंट्स के लिए है। फिर है टॉक अबाउट फीलिंग, आप अपने बच्चों से अपनी फीलिंग शेयर करें, बच्चों को, बच्चों का आप दोस्त बन के रहें, ठीक है। बच्चों को ये चीज़ समझाएं कि बेटा कोई भी दिक्कत आती है ना, कभी भी दिक्कत आती है तुम मेरे पास आना, मैं समझूंगा, मैं समझूंगा, ठीक है। यार इस तरह की चीज़ें जो है अपने बच्चों को डालनी है। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो अपने माँ बाप से इतना डरे डरे रहते हैं, कुछ गलती से भी कुछ गलत हो जाता है ना, फिर उनको खौफ बैठ जाता है कि यार मेरे पापा मम्मी ने देख लिया तो पता नहीं क्या बोलेंगे। आपने इस तरह का एनवायरनमेंट नहीं बनाना, प्यार वाला एनवायरनमेंट बनाना है, है ना। बच्चों को बोलना, बच्चों को ऐसा लगे कि मेरे पापा ही हैं जो मेरे प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं, इस तरह का रोल होना चाहिए आपका बच्चे की ज़िंदगी में।
प्रेज देम, यानी बच्चों को आप प्रेज करें, कोई भी छोटा मोटा काम करता है जो अच्छा हो जाता है, ठीक है, तो आप उसको प्रेज कर सकते हैं। तो बच्चे की मेंटल हेल्थ कितना, मतलब बच्चा पूरे दिन ही खुशी रहेगा, कुछ गलत भी होगा ना बीच में भूल जाएगा वो, उसको लगेगा मेरे पापा ने सुबह मेरी तारीफ करी थी, है ना। फिर है नॉट, यहाँ पे होगा नेग्लेक्ट, ठीक है, स्पेलिंग थोड़ा मिस्टेक हो चुकी है। Not neglect your child, वही है अपने बच्चों को आप इग्नोर बिल्कुल भी ना करें, जितना हो सके दोस्त बने, उनकी सुने और उनका समाधान भी करें। Be a positive role model, आप ऐसा ना हो कि आप खुद ही अपनी बीवी को मार रहे हो और अपने बच्चों को कह रहे हैं कि नहीं बच्चा औरतों की इज्जत करनी चाहिए, तो आप ये क्या सिखाने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए ना। तो वही है कि आप जब खुद एक अच्छा रोल मॉडल बच्चे के सामने खुद बन के दिखाओगे तो बच्चा आप ही को देख के सीखेगा ना। आप जिस तरह से व्यवहार औरतों के लिए साथ रखेंगे, दूसरों के साथ व्यवहार करेंगे, अच्छे से बातचीत करेंगे, तो बच्चा भी वही पॉजिटिव चीज़ जो है वो सीखेगा। तो आप खुद एक पॉजिटिव रोल मॉडल जो है बच्चों के सामने पेश करें तो उससे उनका कोई भी मेंटल स्ट्रेस होएगा तो वो उनका आराम से ठीक हो सकता है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से अब तो आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा कि इम्प्रूवमेंट कितनी अच्छे से की जा सकती है, कॉजेज़ क्या हैं, ठीक है। देखो मैं सीधी सी बात है कि मैं इसमें पॉइंट्स मैंने आपको दिए हुए हैं और आप, आप तो वैसे भी आप जब पेपर में बैठते हो तो आपको पॉइंट्स की ही ज़रूरत होती है, तो उसके बाद तो आप खुद ही एक्सप्लेन कर देते हो जो मर्जी, है ना। तो मैंने तो आपको अच्छा से बता भी दिया है, तो मुझे लगता है कि आपको ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। बाकी नहीं क्लियर होता है कोई पॉइंट ऐसा जो नहीं समझ में आया तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। सो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जो भी आप <laughs> सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, मुझे अच्छा लगेगा। So thank you so much friends, thank you.